नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PoojaGharsansar में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, जल्द से जल्द यदि आप गर्भधारण करना चाहती हैं तो पीरियड के तुरंत बाद सात दिनों तक आपको इस घरेलू उपाय को अपनाना है, जो मैं इस वीडियो में आपको आगे बताने वाली हूँ। और इससे अगर आपको किसी भी प्रकार की परेशानी है, पीसीओडी है या फिर थायराइड प्रॉब्लम है या हार्मोनल इनबैलेंस की परेशानी है, पीरियड इनरेगुलर नहीं है, ओवुलेशन ट्रैक नहीं हो पाता है, स्पर्म काउंट में कमी है या फिर आप प्रेगनेंसी गेन नहीं कर पाती हैं किसी भी वजह से जो कि आपको नहीं पता लग रही है, तो आपको ये सात दिन तक उपाय करने हैं जो मैं आपको हंड्रेड परसेंट नेचुरल तरीका बता रही हूँ। इस होम रेमेडी से आपका जो यूट्रस है वो बहुत ही जल्दी प्रेगनेंसी के लिए तैयार हो जाएगा। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर दे ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको फ्रेंड्स प्रतिदिन मिलते रहें और आप भी जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएँ। आइए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इनफर्टिलिटी के लिए ये आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट बहुत ही प्राचीन ज़माने से प्रयोग में लाई जा रही है और इसके पीछे बहुत ही अच्छा साइंटिफिक रीज़न भी है और साथ ही साथ कई सारी गर्भवती महिलाओं ने इसी को पी के गर्भधारण किया है। फ्रेंड्स, यदि आपको बच्चा होने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है तो आप कुछ नेचुरल चीज़ों का ज़रूर सेवन करें जो आपकी इनफर्टिलिटी की शिकायत को दूर कर सकती हैं। और ये महिलाओं के लिए जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी पुरुषों के लिए भी है, क्योंकि अगर आपको आपके पार्टनर में स्पर्म काउंट की समस्या है और आपको परेशानी जो है वो समझ में नहीं आ रही है तो ये ड्रिंक जो है आप दोनों पति पत्नी सेवन कर सकती हैं। इसे कैसे बनाना है तो फ्रेंड्स, इसके लिए गाय का ही दूध होना चाहिए। गाय का दूध बहुत ही अच्छा सर्वश्रेष्ठ माना गया है। गाय के दूध में बहुत ही अच्छे पोषक तत्व होते हैं, तो इसलिए आपको गाय का दूध ही लेना है। गाय का दूध कच्चा भी ले सकते हैं और उबाल के भी ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको धनिया की जड़ें लेनी है। हरे पत्तेदार धनिया की जड़ें भी ले सकते हैं या फिर सूखी हुई धनिया की जड़ें भी आप ले सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है फ्रेंड्स खजूर। खजूर आपको भी पता होगा कि गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है प्रेगनेंसी के दौरान भी, क्योंकि ये आपके गर्भाशय को मजबूती प्रदान करता है। इसी वजह से जब आप प्रेगनेंसी नहीं गेन कर पा रही हैं तो आपको खजूर का भी सेवन करना है। लेकिन जो इंग्रेडिएंट्स मैं बता रही हूँ इसी तरीके से इसे किस प्रकार से मिश्रण में मिला करके और आपको लेना है करीब सात दिन तक, ये हम आगे जानने वाले हैं। खजूर करीब आपको ग्यारह से बारह लेनी है। बारह खजूर को बीज सहित लेना है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि ये जो बारह खजूर हैं और धनिया की जड़ें हैं, तो दो चम्मच धनिया की जड़ें होनी चाहिए और साथ ही साथ या फिर धनिया की जड़ें जड़ों की चूर्ण पाउडर के फॉर्म में दो चम्मच ले लीजिए और बारह खजूर ले लीजिए बीज के साथ और इसको अच्छे से पीस लेना है। पीसने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि जो एक कप गाय का दूध आपने लिया है, एक कप या एक गिलास आप ले सकते हैं, इसको अच्छे से तीनों को मिश्रण बना के उबाल लेना है।
इस उबले हुए दूध का सेवन आपको जैसे ही आपकी पीरियड समाप्त होती है उसके दूसरे दिन से आगे के सात दिनों तक करना है। पीरियड समाप्त होने के बाद आपका जो आगे का सात दिन होता है उसी दौरान आपकी ओवुलेशन स्टार्ट होने वाली होती है। तो ये वाला जो ड्रिंक है इसका सेवन आपको सात दिनों तक करना है। खजूर में विटामिन ए, बी और ई बहुत ही अच्छे मात्रा में होती है। साथ ही साथ इसमें लौह तत्व बहुत अच्छे मात्रा में होता है, जो आपके शरीर में आयरन की पूर्ति भी बहुत जल्दी से कर देता है। और इसके बहुत सारे फायदे हैं, अनगिनत फायदे हैं। ये बहुत अच्छा होता है। इस समय सर्दी के समय खजूर ऐसे भी खाना चाहिए क्योंकि ये आपके शरीर में नेचुरल तरीके से तापमान को मेंटेन रखता है, जो कि प्रेगनेंसी गेन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया कि ये जो आप ड्रिंक बनाएंगी ये तीन मिश्रण का ड्रिंक होना चाहिए। आपको इसमें शुगर ऐड करना है, आप एक चम्मच कर सकती हैं अगर आप टेस्ट अच्छा करना चाहते हैं, या फिर आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। दोस्तों, ये ड्रिंक आपके हस्बैंड को भी देना है, अगर वो ले सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उनके भी स्पर्म काउंट और क्वालिटी में सुधार हो जाएगी। लेकिन आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, पीरियड के तुरंत बाद इसको लेना स्टार्ट कर दीजिए। सात दिन तक लीजिए और उसके बाद ज़्यादा आपको आगे नहीं इसको कंटिन्यू करना है। अगर एक ही महीने में आपका गर्भधारण हो गया इसी ओवुलेशन में तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट टाइम आपको दोबारा से इस ड्रिंक का सेवन करना है अगले महीने, अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं रुकी है तो। क्या होता है फ्रेंड्स, सब महिलाओं का जो बॉडी टाइप होता है वो अलग-अलग होता है और जो घरेलू नुस्खे होते हैं, हो सकता है किन्हीं महिलाओं में बहुत जल्दी असर करता है, किन्हीं महिलाओं में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। इसलिए हैव अ पेशेंस बना के रखें, ट्रस्ट करें, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं, इसका सेवन करें, इससे और भी ज़्यादा आपके शरीर में लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ ओवुलेशन को ट्रैक करना बिल्कुल ना भूलें, यही एक बेस्ट तरीका होता है आपको प्रेगनेंसी गेन करने का। तो ओवुलेशन पे ज़रूर अपने ध्यान रखें। अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी क्वेरी है मन में तो आप फ्रिक्वेंटली मुझसे पूछ सकते हैं। आज का ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करूंगी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।